आज का टॉपिक है पेरेंटल केयर। पेरेंटल केयर का मतलब होता है पेरेंट के ज़रिया द्वारा ऑफस्प्रिंग यानी बच्चे की रखवाली करना, देखभाल करना। इसमें एक से लेकर के बच्चे की तक का बातें आती है, जिसमें कि दोनों में से कोई पेरेंट, कोई भी पेरेंट बच्चे की देखभाल करता है, उसी को हम पेरेंटल केयर कहते हैं। ये ऑलमोस्ट सभी एनिमल में पाया जाता है, फ्रॉम प्रोटोजोन टू मैमल। कहीं पर ये ज़्यादा होता है, कहीं पर ये कम होता है, कहीं पर मेल करता है, कहीं पर फीमेल करता है, तो उसी को पेरेंटल केयर कहते हैं। हम लोगों में भी पेरेंटल केयर है। बच्चे मदर जो है बच्चे को नर्सिंग करती है और फादर जो है, फादर जो है भी बच्चे की रखवाली करते हैं। तो आज हम फिश के पेरेंटल केयर के बारे में बयान करेंगे। पेरेंटल केयर कहते किसे है? Association between parents and offsprings to increase chances of survival of young ones. Association between parents and offsprings to increase chances of survival of young ones, यानी बच्चे और पेरेंट्स के बीच का संबंध जो बच्चे के सर्वाइवल यानी जीवित रहने की चांसेस को बढ़ाए, उसे ही पेरेंटल केयर कहते हैं। ये अलग-अलग फिश में अलग-अलग ढंग से दिखाई देता है, जिसको वन बाय वन हम बयान करेंगे। All the post spawning care of the offsprings by the parents, यानी अंडा देने के बाद जो भी उसका केयर किया जाता है, चाहे फादर या मदर से या दोनों से, उसी को हम पेरेंटल केयर्स कहते हैं। Most fishes do not show parental care, leave the spawning grounds soon after fertilization, यानी जैसे फर्टिलाइजेशन हुआ तो उस ग्राउंड को वो छोड़ देता है।
Lack of parental care is correlated to produce large number of eggs and sperms. यानी ऐसा फिश या एनिमल जिसमें पेरेंटल केयर नहीं के बराबर होता है, उसमें नंबर ऑफ एग का प्रोडक्शन ज़्यादा होता है। नंबर ऑफ एग का प्रोडक्शन ज़्यादा होता है, इसलिए ज़्यादा होता है कि ताकि चांसेस ऑफ सर्वाइवल उसका बढ़े, क्योंकि कम रहेगा तो वो गड़बड़ भी हो सकता है, फट भी सकता है, टूट भी सकता है। वेरियस मैकेनिज्म और special device have been developed to increase chances of survival of eggs. तो इस पेरेंटल केयर के लिए अलग-अलग ढंग के मैकेनिज्म डेवलप होता है, स्पेशल डिवाइस डेवलप होता है, स्पेशल फिनोमिनन करते हैं, प्रोसेस करते हैं, जिससे कि, अ, उसमें, अ, डेवलप होता है, तो जिसको हम एक-एक करके बयान कर रहे हैं।
बिल्डिंग, घर बनाना। हम लोग भी घर बनाते हैं, बाप जो है कमा के लाते हैं, घर बनाते हैं और वो उसमें बीवी बच्चे जो है ढंग से रहते हैं। तो उसी तरीके से फ़िश में भी ये फिनोमिनन है। जैसे सिचलिड्स, सनफिश, डार्टर्स, इसमें male prepare a shallow basin, basin for laying egg by females, यानी एक शैलो बेसिन्स बनाया जाता है, उसी में फीमेल जाके एग डालती है। The stones and pebbles are removed from nest and keep close watch till hatching. Male क्या करते हैं कि उसमें उस शैलो के गेट पर जो अगर उसमें, आ, पत्थर के टुकड़े या पिबल्स जाते हैं तो उसको मेल हटाते रहता है और बहुत कीप क्लोज वॉच रखता है कब जब तक अंडे से बच्चा ना निकल जाए। तो ये इस तरह के एनिमल में इस तरह की बातें देखना बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं। दूसरा एग्जाम्पल है Protopterus. Protopterus and Lepidosiren, male prepare deep hole into which female lays egg, यानी नीचे छेद बनाता है, बिल बनाता है और उसमें मेल फीमेल जा कर के अंडा देती है। थर्ड एग्जाम्पल है Amia calva, crude circular nest male हाँ बनाता है। Male guards the nest till young ones are hatched, यानी ये एक सर्कुलर नेस्ट बनाता है, उसके बाद मेल उसकी रखवाली करता है जब तक कि बच्चा बाहर ना निकल जाए। तो इस तरह से कितना इम्पोर्टेंट फिनोमेनन है इस तरह के एनिमल में जो गॉड की ब्यूटी को दिखा रहा है। इन गैस्टेरोस्टियस एकुलिएटस, इसको हम स्टिकल बैक फिश कहते हैं, इसमें male builds nest, when nest reaches a considerable size male makes a tunnel. After making tunnel and courtship ritual, male drag female into tunnel for laying eggs. After laying eggs, female swim away, male keeps watch over eggs till hatching. जिस तरह से इसमें इस फिश में ये गैस्टेरोस्टियस एक्ुलेटस जिसको स्टिकल बैक कहते हैं, इसमें मेल क्या करता है कि एक नेस्ट बनाता है, वो नेस्ट जब बड़ा साइज़ का बन जाता है उसमें एक टनल बनाते हैं। टनल बनाने के बाद मेल शादी करता है। जैसे हम लोग भी शादी करने के लिए बारात लेके जाते हैं, बारात के साथ साथ उधर से लड़की लेके आते हैं, वैसे ये भी, अ, कोर्टशिप रिचुअल डांस।
कोर्टशिप रिचुअल डांस, यानी ये मैरिज करने के बाद फिर फीमेल को लेकर के उस टनल में जाता है और खींच करके लेके जाता है और वहाँ पर वो फीमेल अंडा देती है और अंडा देने के बाद वो वहाँ से निकल जाती है, तब मेल उसकी रखवाली करता है। तो इस तरह से एक ब्यूटीफुल फेनोमेनन इसमें है। तो नेस्ट बिल्डिंग में ये दो तीन चार एग्जाम्पल मैंने दिया है, तो बहुत उतना पॉसिबल नहीं है, इसलिए आप लोग इसको इस तरह से एक एक दो दो एग्जाम्पल लेकर के इस पॉइंट को आप डील करेंगे। और इससे समझने वाली बात भी है कि फ़िश जिसको हम घटिया एनिमल समझते हैं, छोटा एनिमल समझते हैं, किस तरह से ब्यूटीफुल फेनोमेनन है, कोर्टशिप रिचुअल है, मैरिज सेरेमनी है, फीमेल को ड्रैग इनटू टनल ले जाते हैं खींच करके, तो और प्यार से, ये नहीं कि ज़बरदस्तीली फोर्सिबली, तो एक फेनोमेनन है। Next activity is mouth cavity as shelter. ये यहाँ पर और इम्पोर्टेंट फेनोमेनन है। Arius catfish, male carries eggs and young ones in mouth during this period does not take food. यानी मेल कैटफिश जो होता है वो अपने माउथ कैविटी में अंडा को लेके जाता है, उससे जब बच्चा पैदा हो जाता है उसको भी अपने माउथ के अंदर रखता है और इस पीरियड में वो भूखा रहना पसंद करता है, जो शायद के, अ, मैन में नहीं है। हालांकि मैन में भी बाप जो है कमा के लाते हैं अपने बच्चे के लिए कि मेरा बाल बच्चा खाए और खुश रहे। कभी-कभी ऐसा होता है कि घर में सामान घट जाता है तो बच्चे को खिला देते हैं, माँ, माँ खिला देती है, बाप तो कम, और बाप जो है बच्चे को खिला करके अपना भूखा रहना महसूस करते हैं। तो उसी तरीके से यहाँ पर किस तरह का ब्यूटीफुल, अम, अ, पेरेंटल केयर दिखाई दे रहा है एरियस यानी कैटफिश में। और कैटफिश आप जिसको सिंघी मछली वगैरह कहते हैं, वही है कि मेल अपने मुंह के अंदर अंडा और यंग वंस को ले जाता है। आप सोच सकते हैं कि जब उसके मुंह के अंदर अंडा और यंग वंस रहेगा तो वो, अ, मुंह को चबाएगा नहीं, नहीं तो अंडा फट जाएगा, बच्चे दब जाएंगे, तो कितनी तकलीफ़ होती होगी। और साथ ही साथ इस पीरियड में वो खाना नहीं खाते हैं। Cichlids, female carries eggs in mouth and fry do not leave the shelter for some times, swim about water near mouth so that they can return to it at danger. मतलब सिचलिड्स में, यहाँ फीमेल्स में, यहाँ कैटफिश में मेल में, फीमेल जो है अपने माउथ के अंदर बच्चे को कैरी करती है और अंडा को भी, बच्चे को भी, और और वो जब बच्चा मुंह से बाहर निकलता है लेकिन मुंह के पास ही वो माँ के साथ तैरते रहता है, जैसे कोई डेंजर हुआ फट से वो मुंह में घुस जाता है। उसी को मैंने यहाँ पर दिखाया है। आप लोग इस स्टेज पर हैं, आप सोच सकते हैं ब्यूटी ऑफ गॉड को और एक छोटे एनिमल के इस तरह के ब्यूटीफुल पेरेंटल केयर्स को। इसलिए आप अपने बच्चे को भी ऐसा केयर दें जिससे समाज हमारा बढ़िया बने। पॉइंट है क्वाइलिंग राउंड एग्स, यानी ये एग है, इसके चारों तरफ ऐसे ये अपना आपको, अ, बचाव के लिए इस तरह से घेर लेते हैं, इसी को कहते हैं फोलिस बटरफिश। फोलिस बटरफिश में rolls the eggs into a rounded ball, then male guards the egg ball by coiling round it. यानी अंडा को एक बॉल की तरह बना देते हैं चारों तरफ से, उसके चारों तरफ क्वाइलिंग हो जाता है और क्वाइलिंग के बाद वो, वो, अ, करता है। तो इस तरह से, अ, मेल जो है केयर देता है। मैंने बोथ द पेरेंट्स, चाहे मेल या फीमेल जो भी केयर करे उसको पेरेंटल केयर कहते हैं। तो अभी तक ज़्यादातर जो एग्जाम्पल मैंने देखा इसमें मेल ही करते हैं, फीमेल जो है महारानी बन के रहती है और इस तरह से दिखाई दे रहा है। Attachment to body, attachment to body, the fourth phenomenon, Curtus indicus. Male develops a hook projecting from the forehead. The eggs are attached to the hook of the forehead. यानी ये अगर फिश है सपोज, तो यहाँ से इस तरह से एक हुक डेवलप होता है, इसके अंदर में अंडा जो है अटैच रहता है। तो इस तरह से एक नया फेनोमेनन है और प्रोटेक्टेड रहता है एग और हैचिंग होता है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट फेनोमेनन है। Next is formation of integumentary cups. Platystacus, Platystacus. During breeding season, female develops an integumentary depression through skin of lower surface and eggs are lost till hatching. यानी मछली के अंदर एक पॉच टाइप का डेवलप हो जाता है और उसी में अंडे रहते हैं और अंडा हैच करता है। तो जब तक हैच नहीं, ब्रीडिंग सीजन में होता है, ये भी एक सबसे इम्पोर्टेंट फेनोमेनन है कि ब्रीडिंग सीजन में होता है और, अ, ये, अ, दिखाई देता है। तो next is, uh, development of brood pouches. Development of brood pouches यानी अंडा रखने की थैली, तो हिप्पोकैम्पस में और सिंग, सिंगनेथस में, पाइप फिश में eggs develop in brood pouches of male. ये एक और इम्पोर्टेंट फेनोमेनन है, जबकि ये ब्रूड पाउचेस फीमेल में होना चाहिए लेकिन नहीं, मेल में है। तो इस तरह से भी egg is protected, egg is cared by the parents.
मरमेड्स पर्स, इससे पहले हम जब स्कोलोडियन पढ़ाए थे तो उसमें हम मरमेड्स पॉच पर्स के बारे में बताए हैं। तो Scyllium is a kind of fish, lay fertilized eggs inside mermaid's purse. ये भी एक पर्स है और पर्स में देता है। Next is, next is vivi, viviparity. Viviparity, young develop in the oviduct of female, both fertilization and development inside female body. It provides maximum protection and highest degree of parental care. Example is Collodion, uh, Crematogaster, जिसको हम सर्फ फिश कहते हैं, यानी जिसे आप कपड़ा धो सकते हैं, से-, सीमाटोगास्टर, एग्रीगेटस, एग्रीगेटस, सीमाटोगास्टर एग्रीगेटस एक नाम है। देखिए किस तरह का ब्यूटीफुल फेनोमेनन है। ये फेनोमेनन तो हमारे यहाँ भी है कि एग जो है ओविडक्ट में डाल दिया जाता है, वहाँ से वो डेवलप्ड होता है, डेवलप होने के बाद उसके अंदर विविपैरिटी डेवलप होती है, वो बच्चे देते हैं। तो ये most highest degree of parental care को ये शो करता है। आप देख, ऊपर से नीचे तक आप देख रहे हैं कि किस तरह से इस छोटे से एनिमल में ब्यूटीफुल फेनोमेनन है जो पेरेंटल केयर, पेरेंटल केयर को शो करता है। और अब इसमें मैंने जितना भी एग्जाम्पल लिया है इसमें मैक्सिमम जो है वो पेरेंटल केयर मेल के अंदर है, फीमेल के अंदर कम है। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है और ये आपके टॉपिक में है, बहुत इंपॉर्टेंट है। I hope that you will like this video and, uh, I am trying my best to provide you some notes और some important points, uh, regarding the forthcoming exam, topic wise, whatever we need, whatever, whatever I think it is important. So I hope that you will like it, subscribe it, share it. Thank you.